आज हम बना रहे हैं dalgona coffee. ये देखने में जितनी सुंदर है, पीने में उतनी ही टेस्टी है और इसलिए इंटरनेट पर इतनी फ़ेमस हो रही है। तो चलिए देखते हैं। मैंने एक गिलास लिया है और उसमें मैं दो पैकेट नेस्ले कॉफ़ी के डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने कोई मशीन का यूज़ नहीं किया है और अब मैं इसमें चार से पाँच स्पून चीनी की डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें यहाँ पर तीन चम्मच पानी डाल रही हूँ। स्टार्टिंग में हम पानी ज़्यादा लेंगे और फिर इसको फेंटते रहेंगे। मैंने यहाँ नाइफ़ की मदद से इसको फेंट रही हूँ। यहाँ मैंने बीटर का यूज़ नहीं किया है। देखिए ये इस तरीके से इसका रंग चेंज होने लगता है। ऐसा करने में हमें 10 से 15 मिनट का समय लग जाता है। अगर हमारे पास बीटर होता है तो उसमें तो पाँच मिनट में ही ये फिट कर रेडी हो जाती है। जैसे हम इसको लगातार चलाते रहेंगे, इसका कलर भी हल्का लाइट होने लगेगा। बीच बीच में जब हमें लगे कि ये गाढ़ी हो रही है, हम इसमें पानी ऐड करते रहेंगे और इसको लगातार हम फेंटते रहेंगे। फेंटते रहेंगे, फेंटने से ये डबल हो जाती है। देखिए, मैंने इसको लगभग 10 मिनट तक फेंट लिया है और हमारी जो शुगर है वो अच्छे से फ्लफी हो गई है। ये जस्ट डबल हो जाती है। अब हमारी ये कॉफ़ी बिल्कुल रेडी है। अब हम इससे हॉट और कोल्ड दोनों कॉफ़ी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको आज कोल्ड कॉफ़ी बनाकर दिखा रही हूँ। मैंने यहाँ एक वाइन ग्लास लिया है और अब मैं इसमें आइस की कुछ क्यूब्स डाल रही हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पर कोल्ड मिल्क लिया है। इसको मैं पूरा मिल्क से फिल कर दूँगी और ऊपर से मैं इसमें अपनी dalgona coffee को सेट करूँगी। स्पून की मदद से हम इसमें धीरे धीरे dalgona coffee डालेंगे। ये इतनी लाइट होती है कि दूध के ऊपर तैरने लगती है। इस तरीके से हम इसको अपनी कॉफ़ी पर, अपने मिल्क पर सेट कर देंगे स्पून की मदद से। देखिए इस तरह। और एंड में हम इसकी कॉफ़ी पाउडर या फिर चॉकलेट चिप्स जिससे भी आप गार्निश करना चाहते हैं, आप गार्निश कर सकते हैं। और हमारी dalgona coffee बनकर तैयार है। I hope आप सबको ये पसंद आएगी। Thank you.